एक किसान दी कहानी एक दिन येसू चील दे किनारे लोकां दी एक वड़ी पील्डनू सिखा रहा सी बहुत लोग उसनू सुनन लई आए अते येसू पानी दे किनारे उत्ते एक बेडी विच चड़के उननल गल करन लगा ओ बेडी विच बैठ गया अते सिखान लगा येसू ने एक कहानी दसी एक किसान कुछ बीज बीजन लई गया जिवें ही ओ हाथ नल बीज रहा सी कुछ बीज रा विच डिगगे अते पंची आए अते उनन बीजानू चोग गए दूसरे बीज पत्रीली जमीन उत्ते डिगगे जिते ज़्यादा मिटी नहीं सी पत्रीली जमीन उत्ते बीज बहुत जल्दी नल उगगे पर उनना दियां जड़ा हेठा मिटी विच डूंगियां ना जा सकी जदों सूरत चड़या अते गर्मी होई पौदे सुक गए अते मर गए फिर दूसरे बीज चाड़ियां विच डिगगे ओ बीज वदन लगगे पर चाड़ियां ने उनना नू दबा लया इसलिए जिड़े पौदे चाड़ियां वली जमीन विच लगगे बीज जानतों वदे उनना ने कोई दाना पैदा ना कीता बाकी बीज चंगी जमीन ते डिगगे ए बीज वदे अते कोज ती गुणा कोज सथ गुणा एथों तक सो गुणा वदे रे दाने पैदा कीते जिसदे कन होन वो सुने इस कहाणी ने चेलयानों दुबदा विच पादिता इसलए यसुने ब्यान कीता बीज परमेशरदा वचन है रा विच ओ व्यक्ती है जो परमेशरदे वचननों सुनदा है पर उसनों समझदा नहीं अते शैतान उस कुणों वचननों दूर ले जानदा है पत्रीली जमीन ओ व्यक्ती है जो परमेशरदे वचननों सुनदा है अते अनांदनाल ग्रहन करदा है पर जदों मुश्कलां जा दुख ओंदा है ओ दूर हो जानदा है कंड्याली जमीन ओ व्यक्ती है जो परमेशरदा वचन सुनदा है पर समा पैंते जिन्दिगी दी देख पाल ता नदौलत खुशियां पर मेशर लई प्यार नू दबाज इन्दे हन नतीजे वजों ओ उसले कोई फल पैदा नहीं करदा पर चंगी जमीन ओ व्यक्ती है जो पर मेशर दे वचन नू सुनदा है विश्वास करदा है अतिफल पैदा करदा है